नमस्कार, स्वागत है आप सभी का COMPETITION ACADEMY के डिजिटल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं श्री पांडे Raipur Branch से, और हाल ही में आपके लिए लेकर आ रहा हूं मैं कंप्यूटर के कुछ कॉन्सेप्ट्स की वीडियोस। अभी हाल ही में आपका छात्रावास अधीक्षक एग्जामिनेशन होने वाला है। ये मान के चलिए जो कि आप मेरे कॉन्सेप्चुअल वीडियो देखेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही लाभप्रद होगा। हर वीडियो आपकी झोली में एक नंबर डालेगी अगर वो वहां से प्रश्न आते हैं तो, ठीक है कि नहीं। इसके पहले हमने चर्चा की है आईपी एड्रेस के विषय में, साथ ही दूसरी चर्चा हमारी हुई प्रोटोकॉल्स के, जो ईमेल से संबंधित प्रोटोकॉल है, एसएमटीपी प्रोटोकॉल, पीओपी थ्री प्रोटोकॉल और आईएमए प्रोटोकॉल के। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे सारी प्लेलिस्ट की लिंक है, आप जाकर आप वहां पर पूरी वीडियो देख सकते हैं। सारी वीडियो आपके लिए लाभप्रद होने वाली है। और साथ ही साथ जो हमारा डिजिटल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म पर जो, अ, गूगल प्ले में हमारा प्ले स्टोर पर हमारा क्या है जी, हमारा, अ, जो एप्लीकेशन का प्लेटफॉर्म है, हाँ, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एप्लीकेशन के लिंक आपको मिलेंगी, आप एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और एप्लीकेशन में आपको जो भी क्लासेस यहाँ पर होते हैं उसकी सारी पीडीएफ्स आपको यूट्यूब नोट्स के अंदर में मिल जाएगी, आप वो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आज हम किस पर, किस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। तो आज हमारा चर्चा होने वाला है नेटवर्किंग डिवाइस के विषय पर, SWITCH, ROUTER और HUB के विषय में। ठीक है, आपने, अ, vyapam में कई एग्जाम दिलाए होंगे तो ऑप्शंस में आपने कई बार hub, repeater, router, switch, repeater, bridge ये सब पढ़ा होगा, सुना होगा। तो आज हम समझने वाले हैं कि ये HUB, ROUTER और SWITCH जो है इसका प्रयोग एक्चुअल में क्या होता है, क्यों इसका हम प्रयोग करते हैं, कहां पर ये एग्जिस्ट करते हैं, कहां पर HUB लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, ROUTER कहां लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, ये सारी चर्चा आज की क्लास में हम करने वाले हैं। अगर ये टॉपिक आप पूरा अंत तक देखेंगे तो आप इसके बारे में बिल्कुल अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए, छात्रावास अधीक्षक 2016 के प्रश्न पत्र में जिस प्रकार से उसने अपना स्तर बढ़ाया है, तो हम ये मान के, मान के चलते हैं कि अभी भी वो स्तर बढ़ा के पेपर देने वाले हैं। ठीक है, तो हर प्रकार से हमें तैयार रहना होगा। तो चलिए बात करते हैं कि SWITCH, ROUTER और HUB क्या होता है। ठीक है, तो देखिए ये जो तीनों चीजें आपको पीछे लिखे दिखाई दे रही हैं, सबसे पहले तो आप क्या करिए, आप एक पेन कॉपी खोल लीजिए। जो जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूं उसे क्या करना है, नोट डाउन करते हुए चलना है आपको। बहुत सारी चीजें लिखूंगा नहीं मैं, बस कंसेप्ट आपको समझाऊंगा, बाकी जो लिखने वाला काम है वो आप लोग खुद अपना वहां पर कर सकते हैं। तो सभी आप लोग क्या करिए, पेन कॉपी ओपन कर लीजिए। ठीक है, चलिए अब बात क्या करते हैं हम लोग कि ये जो SWITCH, HUB, ROUTER है इसका यूज क्या है। तो इस, ये एक नेटवर्किंग डिवाइस है। नेटवर्किंग डिवाइस मतलब नेटवर्क शब्द आते ही समझ जाना कि भाई दो या दो से अधिक कंप्यूटर अगर किसी भी माध्यम से, वायर्ड माध्यम से या वायरलेस माध्यम से आपस में जुड़े हैं तो उसे आप क्या कहेंगे, नेटवर्क कहेंगे। तो इन्हीं नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए इन डिवाइसेस का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि मैं चाहता हूं कि मैं अपने ऑफिस में, मैं अपने घर में 10-12 कंप्यूटर को एक साथ जोड़ूं, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, कंप्यूटर खरीद के लाना पड़ेगा, उनको जोड़ने के लिए वायर खरीद के लाना पड़ेगा, परंतु मुझे एक डिवाइस की आवश्यकता पड़ेगी, वो डिवाइस है हमारा HUB. ठीक है, तो मैं अपने घर में छह कंप्यूटर को जोड़ता हूं और उस जोड़ने के लिए मैं मार्केट जाके एक डिवाइस परचेस करके लाता हूं। इस डिवाइस का नाम क्या है, HUB. इस HUB डिवाइस में कुछ पोर्ट बने होंगे। क्या बने होंगे जी? पोर्ट, पोर्ट ना, P O R T, port बने होंगे। इन पोर्ट में मैं वायर को ला के इस तरीके से जोड़ दूंगा और हमारा एक लोकल एरिया नेटवर्क क्रिएट हो जाएगा। क्यों मैंने कहा local area network, LAN create हो जाएगा। लैन क्यों कहा कि जब छोटे ज्योग्राफिकल लोकेशन 100-200 मीटर के अंदर में आप कुछ कंप्यूटर को किसी भी माध्यम से कनेक्ट करते हैं तो वो कहलाता है हमारा लोकल एरिया नेटवर्क। ठीक है, तो ये एक लोकल एरिया नेटवर्क हमने क्रिएट किया और इस नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए हमने HUB डिवाइस का प्रयोग किया। और ऐसे ही SWITCH का भी प्रयोग करते हैं सेम नेटवर्क को बनाने के लिए। पर SWITCH और HUB में क्या डिफरेंस होता है ये हमको समझना है सबसे पहली बात। ठीक है, देखिए यहां पर मैं एक डायग्राम से आपको समझाने वाला हूं कि यहां पर हमने एक कमरे के अंदर में नेटवर्क क्रिएट किया जिसमें एक दो तीन चार पांच छह कंप्यूटर को हमने जोड़ा और उसको जोड़ने के लिए एक डिवाइस मार्केट से खरीद के लेकर आए। इस डिवाइस का नाम है HUB. ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पोर्ट बना है। इस पोर्ट के माध्यम से ये वायर से ये कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं। इसका काम क्या है, हमने नेटवर्क क्यों बनाया? नेटवर्क हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि हम नेटवर्क में क्या कर सकते हैं, नेटवर्क में डेटा को क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं। डेटा एक्सचेंज करने के लिए हम क्या बनाते हैं, नेटवर्क बनाते हैं। अगर ये सिस्टम ए है, ये सिस्टम ए है, ये सिस्टम इस बी सिस्टम को डेटा सेंड करना चाहता है तो वो तभी सेंड कर पाएगा जब ये आपस में जुड़े होंगे। तो भाई जोड़ दिया हमने, लो भाई जोड़ दिया। अब क्या होता है कि ये एक डेटा बी को सेंड करना चाहता है, लेकिन ये HUB जो रहता है ये रहता है बहुत बदमाश। ठीक है, देखिए समझाने के लिए मैं सामान्य चीजों का प्रयोग करूंगा, सामान्य शब्दों का, तो वो समझिएगा उसको, अन्यथा नहीं लेना है। ठीक है कि HUB बदमाश होता है, हमको HUB नहीं खरीदना है, ऐसी वाली बात नहीं है। तो HUB जो रहता है ये बदमाश, कैसे बदमाश रहता है, इसको क्या बोला जाता है कि भैया तुम एक ए ने एक बात कही, वो कहता है कि तुम जाके बी को बात बता दो, तो बोलता है ठीक है मैं बी को ये बात बता दूंगा, परंतु ये इतना बदमाश रहता है, ये बी को तो वो बात बताता ही है, साथ में बाकी सिस्टम्स को भी जाके बता देता है। अब जैसे कि एक कहिस के यार मोर मुड़ी खजवात है, ये कहिस मोर मुड़ी खजवात है बी ला, तो चुपचाप बोला ये HUB लगा करना चाहिए कि बी ला जाके बता देना चाहिए, नहीं बी ला नहीं बताई, और सब ला जाके बता दी कि एक मुड़ी खजवात है। ये वाली बात है इसके साथ में। कहने का क्या मतलब, अगर ए ने कोई डेटा बी के लिए सेंड किया HUB के पास, तो HUB क्या करता है, वो डेटा सभी सिस्टम को ब्रॉडकास्ट कर देता है। ये एक ड्रॉबैक है किसका, HUB का, कि भाई सबको आ, उसने दे दिया तो सब तो उसमें क्या होगा, इसका इसका नुकसान क्या हुआ, इसका नुकसान क्या हुआ, तो नुकसान ये हुआ इसमें डेटा की क्या हो गई, डेटा की या इंफॉर्मेशन की सिक्योरिटी कम हो गई, ठीक है। तो भैया सिक्योर नहीं रहा, क्यों? क्योंकि ए को बी इसके लिए भेजना है, लेकिन वो बाकी सी डी ई एफ के पास जबरदस्ती ही चला जा रहा है, कोई मतलब ही नहीं है। तो भाई ये एक इसका नुकसान हो गया, ड्रॉबैक हो गया कि यार डेटा जो है इसमें सिक्योर नहीं रहा, ठीक है। दूसरा लाभ क्या है इसका, HUB का क्या लाभ है? तो लाभ ये है कि पहला तो ये क्या है जी, एक सस्ता माध्यम है, ठीक है। आराम से मार्केट से खरीद के लाओ, छह कंप्यूटर को जोड़ दो, आराम से आपका लैन तैयार हो गया, ठीक है। जोड़ लाभ पहला क्या हो गया, ये सस्ता है। दूसरा इसको कॉन्फ़िगर करना आसान है, आसानी से कॉन्फ़िगर होता है, ठीक है। ये सब नोट करते चल रहे हैं ना, आसानी से कॉन्फ़िगर होता है। तो ये बन गया क्या हमारा HUB. फिर से एक बात, HUB क्यों बना, HUB को हमने क्यों यूज किया, तो हम नेटवर्क क्रिएट करने के लिए HUB यूज किया। HUB क्या करता है, डेटा को सारे सिस्टम में ब्रॉडकास्ट कर देता है। तो क्या यह अच्छी बात है? नहीं, अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे डेटा की सिक्योरिटी पर प्रभाव पड़ता है। तो अच्छी बात क्या है, क्यों HUB का यूज करते हैं? तो इसलिए यूज करते हैं क्योंकि पहला तो ये सस्ता होता है, मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है और इससे लैन क्रिएट करना बहुत आसान हो जाता है। तो लैन क्रिएट करने के लिए हम HUB का प्रयोग करते हैं। अब आप मुझसे पूछिए कि भाई सर HUB को प्रयोग कहां पर करते हैं, तो आप अपने घर के कमरे में करोगे, आप अपने ऑफिस में कर सकते हो, आप अपने स्कूल में कर सकते हो, जहां पर भी आपको नेटवर्क क्रिएट करना है वहां पर आप HUB का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं SWITCH की तरफ। अब ये इसकी एक सबसे बड़ी दिक्कत थी कि ये सबको जा जा के बोल देता था। कौन सबको जा जा के बोल देता था? एस ए जो है वो सारे लोगों को बता देता था, एक बात उसको बताई गई, मतलब एक डेटा सेंड किया गया, सबको ब्रॉडकास्ट कर देता था। अब इसकी, इसको हम एक कमी हो गई हमारी, अब इस कमी से हमको निजात पाना है तो हम एक नया डिवाइस लॉन्च करें। अब ये डिवाइस क्या कहलाई आपकी, SWITCH कहलाई। फिर से सेम, आपको दो या दो से अधिक कंप्यूटर को एक लोकल एरिया नेटवर्क क्रिएट करना है, एक लैन बनाना है, तो आप HUB का भी प्रयोग कर सकते हैं और SWITCH का भी प्रयोग कर सकते हैं। यहां पर हमने किसका प्रयोग किया, SWITCH का प्रयोग किया, ठीक है। अब SWITCH का प्रयोग किया तो SWITCH के क्या लाभ मिल गए हमको यहां पर। एक बात ध्यान रखना, कल की क्लास में मैंने आपको एक फिजिकल एड्रेसिंग बताई थी, आईपी एड्रेस के साथ में मैंने मैक एड्रेस भी बताया था। मैंने आपको यह बताया था कि पर्टिकुलर कंप्यूटर, हर जितने भी कंप्यूटर हैं मार्केट में या दुनिया में, सबका एक मैक एड्रेस होता है, जो कि उसका फिजिकल एड्रेस होता है, जो कि उसको कंप्यूटर निर्माता कंपनी दे के भेजती है, ठीक है। तो याद रखिएगा, प्रत्येक कंप्यूटर के पास क्या होगा, अपना एक मैक एड्रेस होगा, सबका अपना एक मैक एड्रेस होगा, सबका अपना एक मैक एड्रेस होगा। तो ये क्या करेगा, जैसे ही हम SWITCH को जोड़ते हैं तो SWITCH क्या करता है, सारे कंप्यूटर्स के मैक एड्रेस की एक लिस्ट बना लेता है। किसका लिस्ट बना लेता है, मैक एड्रेस का लिस्ट। किसके पास बना लेता है? अपने पास। सारे कंप्यूटर को जोड़ते गए, सबके मैक एड्रेस का लिस्ट बना दिया। अब क्या होगा, अब बाहर से कोई डेटा अगर स्विच के पास आएगा, ठीक है, या फिर ये ए सिस्टम इस यहां पर समझते हैं कि अगर ये ए सिस्टम इस बी सिस्टम को डेटा सेंड करना चाहता है, तो पहले क्या होता था HUB में कि डेटा सभी को ब्रॉडकास्ट हो जाता था, पर अब ब्रॉडकास्ट नहीं होगा। अब क्या होगा, ए के पास ए का डेटा जाएगा किसके पास, स्विच के पास, और स्विच को पता होगा कि ये किस मैक एड्रेस वाले कंप्यूटर के लिए भेजा गया है, तो वो बी के लिए भेजा गया है, तो चुपचाप जो हमारा ए का डेटा निकलेगा और बी में चला जाएगा, सब तरफ ब्रॉडकास्ट नहीं होगा। अब ये सिस्टम ए में, ये जो ए सिस्टम है, ये इस सी सिस्टम को डेटा सेंड करना चाहता है, तो यहां से डेटा निकलेगा और उसके मैक एड्रेस के आधार पर वहां पर पहुंच जाएगा। तो ठीक है, तो स्विच क्या है? तो स्विच एक नेटवर्किंग डिवाइस है। क्यों प्रयोग किया जाता है स्विच? एक कमरे में, एक ऑफिस में, एक स्कूल में, एक लैन क्रिएट करने के लिए, लोकल एरिया नेटवर्क क्रिएट करने के लिए स्विच का प्रयोग किया जाता है, कुछ कंप्यूटर्स को जोड़ने के लिए। क्या लाभ है स्विच का? तो स्विच जो होता है, ये पहला इसका लाभ क्या है, इसका लाभ कि ये पॉइंट टू पॉइंट डिलीवरी करता है। ए को मैसेज बी को भेजना है तो डायरेक्ट बी के पास जाएगा, सभी के पास नहीं जाएगा। दूसरा क्या लाभ होगा इसका कि भाई इसमें डेटा क्या हो जाएगा आपका, सिक्योर हो जाएगा। ठीक है, तो ये डेटा सिक्योरिटी इसमें क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी, ये भी नोट करिएगा आप। तो ये एक दूसरा इसका लाभ हो गया। तीसरा, अब HUB का डिसएडवांटेज और स्विच का डिसएडवांटेज, दोनों का डिसएडवांटेज साथ में बताता हूं। अगर गलती से ये HUB खराब हो गया, ये स्विच खराब हो गया, तो पूरा नेटवर्क क्या हो जाएगा आपका, ठप हो जाएगा, नेटवर्क खराब हो जाएगा। अब वहीं पर बात करते हैं कि अगर गलती से एक सिस्टम खराब हो गया, चाहे HUB की बात हो चाहे स्विच की बात हो, तो इस कंडीशन में क्या होगा आपका कि अगर सिस्टम खराब है तो सिस्टम को क्या करो आप, निकाल दो और नया सिस्टम लाके जोड़ दो भाई, है कि नहीं। तो भाई ये क्या हो गया इसका, ये एडवांटेज ये हुआ कि अगर कोई एक नोड खराब होता है वो नोड को निकाल के फेंक दो बाहर, बाकी सिस्टम सही चलेगा। पर अगर गलती से स्विच या HUB खराब हुए तो पूरा नेटवर्क क्या हो जाएगा आपका, ठप हो जाएगा। तो स्विच भी आपको समझ में आ गया, तो SWITCH HUB से अच्छा होता है। परंतु अब बात करते हैं कि अगर कॉस्ट की बात करें तो ये क्या होता है, HUB से महंगा होता है। ठीक है, दूसरी बात क्या हो गई इसके विषय में, इसे कॉन्फ़िगर करना कठिन होता है।
कॉन्फ़िगर करना कठिन होता है, HUB की अपेक्षा कठिन होता है। तो ये स्विच कहाँ लगता है? तो स्विच भी आपके घर के अंदर में लगेगा, आपके ऑफिस के अंदर में लगेगा। स्विच कहाँ से मिलता है? तो मार्केट में खरीदने से मिलता है। खरीद के लाओ, कॉन्फ़िगर करो, सिस्टम को जोड़ दो, एक क्या बना लो आप, एक लोकल एरिया नेटवर्क बना लो, लैन बना लो, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि HUB का क्या काम है और उसी के परिप्रेक्ष्य में स्विच का क्या काम है, दोनों ही समझ में आ गया। चलिए अब बात करते हैं ROUTER का क्या काम है, ठीक है। तो वहां पर पहुंचने के लिए पहले हम समझते हैं कि HUB, स्विच और ROUTER की एक बात करते हैं कि जैसे कि ये एक नेटवर्क है हमारा, ठीक है, ये एक लैन है, मान लेते हैं ये लैन किससे बनके मिलके बना हुआ है, HUB से मिलके बना हुआ है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक ऐसा ही लैन और बना देते हैं दूसरी, ठीक है, और इस लैन को हम लोग किससे जोड़ देते हैं, स्विच से। किससे जोड़ देते हैं जी, इसको हम लोग जोड़ देते हैं, पहले वाला HUB से जुड़ा था और ये वाला भी किससे जोड़ देते हैं, इसको हम लोग स्विच से जुड़ गया, स्विच से। अब ये है, मान लेते हैं ये है हमारा सिस्टम Raipur में, ठीक है, और ये सिस्टम है हमारा मान लेते हैं Bilaspur में, ठीक। अब इन दोनों सिस्टम के बीच में कनेक्टिविटी करनी है, डेटा को सेंड करना है, तब क्या करेंगे? फिर क्या HUB या इन लोग कर पाएंगे क्या? नहीं। अब यहां पर डेटा को नेटवर्क के पाथ में, सही पाथ में भेजने के लिए हमको एक फिर से डिवाइस की जरूरत पड़ेगी और उस डिवाइस का नाम कहलाएगा ROUTER। तो ध्यान रखिएगा कि लैन को आपस में कनेक्ट करने के लिए HUB और स्विच का प्रयोग करते हैं, परंतु नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए आप किसका प्रयोग करोगे जी? आप प्रयोग करोगे ROUTER का। पूरा कंसेप्ट बता रहा हूं, ध्यान से समझिएगा, एक एक कंसेप्ट आपके लिए काम आने वाला है, ठीक है। अब देखिए ROUTER कहां पर लगा होता है, तो एक ROUTER तो आपने अपने घर में देखा होगा कि आपके यहाँ वो कनेक्शन आता है ना, जियो फाइबर का कनेक्शन है, एक्सट्रीम का कनेक्शन आता है घर में, आपको ROUTER देता है। तो आपके सारे मोबाइल्स जो रहते हैं वो कनेक्ट रहते हैं किससे? उस ROUTER से। अब ROUTER में जो डेटा जाता है डायरेक्ट जाएगा और जिस भी जगह में आपको वो डेटा सेंड करना है वो वहां पर सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद चलिए ROUTER से हम लोग पहुंच गए। अब ROUTER के बारे में समझते हैं कि ROUTER कहां एग्जिस्ट करता है, कैसे काम करता है, ठीक। तो जो लैन हमने बनाया था, एक लैन हमने देखा था, हमने स्विच बना, स्विच से बनाया था, दूसरा हमने क्या बनाया था, HUB से बनाया था। वैसा ही लैन कहीं और है, वैसा ही लैन कहीं और है, और इन लैन्स को आपस में आपको जोड़ना है, तब आप किसका प्रयोग करोगे? ROUTER का प्रयोग।
ठीक है, इसके बाद मैं आपको ओएसआई मॉडल की भी एक क्लास प्रोवाइड करूँगा जी। ओएसआई मॉडल भी बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है आने वाले एग्जामिनेशन के लिए कि ओएसआई मॉडल में कितने लेयर्स होते हैं और उनमें कौन-कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है। तो अभी बीच में काहे बोल रहे हो सर, जब बताओगे तब बताना। हाँ, तो अभी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसी ओएसआई मॉडल के दो लेयर के प्रोटोकॉल हमको यहां पर दिखाई देंगे। कहां कहां पर दिखाई देंगे सर बता दीजिए। तो बता देता हूं कि जो स्विच है, स्विच है ये हमारा डेटा लिंक लेयर में प्रयोग होता है, डेटा लिंक लेयर में, ठीक है। और वहीं पर जो हमारा ROUTER है ये कौन से लेयर में प्रयोग होगा, तो याद रखना ROUTER हमारा प्रयोग होता है नेटवर्क लेयर में, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैक एड्रेस का क्या काम होता है, मैक एड्रेस, मैक एड्रेस किसी भी कंप्यूटर का एक फिजिकल एड्रेस होता है। तो ये जो स्विच रहता है वो क्या करता है, प्रत्येक कंप्यूटर के मैक एड्रेस को अपने पास स्टोर करके रखता है, जिस डेटा को जिस मैक एड्रेस में भेजना है वो डायरेक्ट भेज देता है। तो डेटा लिंक लेयर जो रहेगा वो क्या काम करता है, तो वो डेटा को फ्रेम्स के रूप में ट्रेवल कराता है। तो किस रूप में, फ्रेम के रूप में। याद रखना डेटा लिंक लेयर में डेटा किस रूप में रहता है, फ्रेम्स के रूप में रहता है। और जैसे ही वो ROUTER के पास आता है तो वो किसमें बदल जाता है, पैकेट्स में बदल जाता है। तो ROUTER कौन से लेयर का प्रोटोकॉल है, मतलब प्रोटोकॉल कहूंगा कौन से लेयर में यूज होता है, नेटवर्क लेयर में। और नेटवर्क लेयर का काम क्या होता है जी, आईपी एड्रेस से संबंधित होता है, IP addressing, addressing, IP addressing. तो आईपी एड्रेसिंग कहने का क्या मतलब, कोई डेटा यहां से निकल के ROUTER के पास आएगा तो यहां पर वो पैकेट में बनेगा, पैकेट में, और पैकेट पे क्या होगा, तो पैकेट के पास होगा एक एड्रेस, किसका एड्रेस होगा, सोर्स का एड्रेस होगा और डेस्टिनेशन का एड्रेस होगा। सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस, सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस, तभी तो स्विच से डेटा ROUTER के माध्यम से किसी दूसरे नेटवर्क तक पहुंच पाएगा। तो ROUTER का क्या काम, ROUTER क्या काम करता है, जो भी डेटा एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में सेंड किया जाना है उसके लिए शॉर्टेस्ट पाथ सेलेक्ट करके उसको सेंड करता है। मान लेते हैं कि शॉर्टेस्ट पाथ ये वाला है, परंतु ये किसी कारणवश बिजी है, ठीक है, यहां पर डेटा का ट्रांसमिशन चल रहा है, तो ROUTER क्या करेगा, दूसरा पाथ सेलेक्ट करेगा और दूसरे पाथ से सिस्टम के माध्यम से डेटा सेंड कर देगा। जैसे कि इस सिस्टम ए को डेटा इस सिस्टम बी के पास सेंड करना है, तो अब मान लेते हैं कि हमारा ये वाला लाइन बिजी है और ये वाला लाइन फ्री है, तो डायरेक्ट सबसे छोटा पाथ ROUTER सेलेक्ट करेगा और सिस्टम बी के पास डेटा क्या कर देगा, सेंड कर देगा। तो ये काम होता है ROUTER का, शॉर्टेस्ट पाथ सेलेक्ट करके दो नेटवर्क को आपस में जोड़ना, ठीक है। अगर ये नेटवर्क सेम प्रोटोकॉल का पालन कर रहे हैं तो उन सेम प्रोटोकॉल के पालन कर रहे नेटवर्क को ROUTER जोड़ेगा। जो जो बोलते जा रहा हूं भाई, ये प्रश्न का एग्जाम में ये आपके प्रश्न बन सकते हैं कि ROUTER का क्या काम है कि दो सेम प्रकार के काम कर रहे नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए ROUTER का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये बात हो गई। तो ये जो तीन अंतर हैं आपको समझना होगा कि स्विच जो है, HUB जो है वो लैन क्रिएट करने के लिए यूज किया जाता है, एक लोकल एरिया, एक कमरे में कंप्यूटर्स को जोड़ने के लिए, और वहीं पर दो नेटवर्क जो अलग-अलग स्थान में बने हैं उनको जोड़ने के लिए आप जब प्रयोग करेंगे तो आप इसका प्रयोग करेंगे, ROUTER का प्रयोग करेंगे। ठीक है, ROUTER में एक चीज बात करेंगे कि इसमें डेटा सिक्योर रहता है कि नहीं। ठीक है, तो डेटा की सिक्योरिटी पर हानि हो सकती है क्योंकि एक ROUTER से दूसरे ROUTER में अगर डेटा जा रहा है तो इस बीच में पैकेट स्निफिंग के माध्यम से डेटा चोरी भी किया जा सकता है, तो सिक्योरिटी थोड़ी सी कम हो जाती है। ठीक है, ROUTER जो रहता है एक्सपेंसिव होता है, जब आप मार्केट से परचेस करते हैं तो ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी होता है। ठीक है, तो यहां पर से क्या-क्या शिक्षा मिली, तो दो शिक्षा पहले तो ये मिलती है कि ओएसआई मॉडल का नेटवर्क लेयर क्या करता है, एड्रेसिंग का काम करता है, और ROUTER कौन से लेयर में प्रयोग होता है, तो हमारा नेटवर्क लेयर में प्रयोग होता है। वहीं पर स्विच कौन से लेयर में प्रयोग होता है, तो डेटा लिंक लेयर में। ठीक है, ओएसआई मॉडल में एकदम क्लियर हो जाएगा। आज की जो बात कर रहा हूं उसको ओएसआई मॉडल में जब मैं बताऊंगा तो आपको चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी। तो मैं समझ पा रहा हूं कि आपको स्विच, HUB और ROUTER में बेसिक डिफरेंस समझ आ चुका होगा। ठीक है, यहां से जी देखिए बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। ठीक है, अब जैसे कि आपसे पूछेगा कि नेटवर्क में डेटा को एक माध्यम से एक एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में किसी माध्यम के लिए भेजना है, से भेजना है, तो आप किस डिवाइस का प्रयोग करेंगे, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा, आप ROUTER का प्रयोग करेंगे। वहीं पर जब आपको एक लैन क्रिएट करना है तो आप किस डिवाइस का प्रयोग करेंगे, तो आप HUB का भी प्रयोग कर सकते हैं, आप स्विच का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब आपसे यह पूछ देगा कि HUB और स्विच में ज्यादा रिलायबल कौन है, ज्यादा विश्वसनीय कौन है, तो आप बोलोगे स्विच ज्यादा विश्वसनीय है। अब आपसे अगला प्रश्न ये पूछ सकते हैं कि भाई कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस है जो मैक एड्रेस का प्रयोग करता है डेटा को सेंड और रिसीव करने के लिए, तो आप कहेंगे कि स्विच प्रयोग करता है। अब आपसे प्रश्न पूछेंगे कि पेपर में कि वो कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस है जो कि सेंडर के द्वारा भेजे गए मैसेज को रिसीवर को तो भेजता है, साथ में अन्य सारे सिस्टम में भी ब्रॉडकास्ट कर देता है, तब आप क्या उत्तर दोगे, तब आप उत्तर दोगे कौन करता है यह काम, HUB करता है। ठीक है, डेटा को पॉइंट टू पॉइंट डिलीवर कौन करता है, सिक्योरिटी के साथ डिलीवर कौन करता है, अगर आपसे पूछेंगे तो क्या आंसर करेंगे आप, स्विच करता है। पूरा कंसेप्ट मैंने वीडियो में आपको समझाया हुआ है, आराम से देखें, सब चीज को समझें। तो हर प्रकार से आप तैयार रहें, चाहे कि कैसा भी प्रश्न पूछे। ठीक है, चलिए आज की क्लास में हम इतना ही चर्चा करते हैं। इन तीनों विषय पर मैंने आपको कंसेप्चुअल चर्चा की, आपको बताया। आगे आपके लिए ऐसे ही छोटे-छोटे कंसेप्चुअल वीडियो मैं लेकर आते रहूंगा। आप हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें। आपको वीडियो अच्छी लगती है, आपको वीडियो समझ में आती है, तो आपको क्या करना है जी, आपको वीडियो को लाइक करना है, एक अच्छा सा कमेंट करना है। अगर अच्छे लगता है तो बिल्कुल स्वागत है। वही आपके जो कमेंट्स रहते हैं हमें उत्साहवर्धन देते हैं।
हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ठीक है कि नहीं। अभी Raipur में मैं एक अलग से कंप्यूटर की क्लासेस लेने वाला हूं छात्रावास अधीक्षक के लिए, तो जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं, यहाँ पर डगनिया बाजार चौक में हमारा ऑफिस है, आप यहाँ पर आएँ और बिल्कुल आपको बहुत ही अच्छे से मैं तैयार करा दूंगा कंप्यूटर के लिए। आप ये मान के चलिए कि पेपर में आपके 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, है कि नहीं, तो आप 45 को टिक करने के लायक बन जाएंगे, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूं, है कि नहीं। तो चलिए आपसे फिर से मुलाकात होगी हमारे अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल में। मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद।